हे गाइस, विंटर स्टार्ट हो चुका है और हमारी स्किन का ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत है, क्योंकि विंटर में क्या होता है, स्किन ड्राई हो जाती है, कलर डल हो जाता है। तो उसी के लिए आज मैं आपको एक फेस पैक बताने वाली हूँ जो कि बहुत ही अच्छा होने वाला है आपके लिए विंटर में। तो यहाँ पे मैंने लिया है orange peel, ये मैंने अल्प्स गुडनेस का लिया है। अगर आप बाय नहीं करना चाहते हो तो आप orange peel घर पे बहुत इजीली बना सकते हो। ऑरेंज के जो छिलके होते हैं उनको आपको सुखाने के बाद एक बारीक पाउडर बना लेना है और आपका orange peel तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच orange peel लिया है, क्योंकि इसमें विटामिन सी होता है तो ये हमारे कलर को वाइटनिंग की ओर लेके जाएगा। और मैंने इसमें आधा ही चम्मच मैंने बेसन डाला है और आधा चम्मच से कम मैंने इसमें कॉफ़ी पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने डाला है भर के दही। इनको मिक्स करना है और साथ में मैंने इसमें डालना है शहद। शहद हमारा जो मॉइस्चराइज़र है उसको लॉक करके रखेगा। और सर्दियों के के लिए ये वाला फेस पैक बहुत अमेजिंग है, क्योंकि आपकी स्किन को ना ड्राई होने देगा और जो आपका कलर डल होना स्टार्ट हो गया है उसको भी नहीं होने देगा, क्योंकि मैंने इसमें orange peel डाला है जो कि हमारे कलर को मतलब फेयर करता है। क्योंकि हमारा अगर हमारी स्किन का पीएच बैलेंस जो है मेंटेन रहेगा तो हमारी स्किन पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और इसकी जो इस मतलब खुशबू इसमें इतनी अच्छी आ रही थी, orange peel था तो बहुत अच्छी आ रही थी। और इसको आपको पूरे फेस पे अपने कर लेना है अप्लाई और इसको आपको लगाने के बाद छोड़ देना है तब तक जब तक कि ये सूख ना जाए। मतलब आपको ड्राई, ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, सेमी ड्राई होने देना है, क्योंकि पता चल जाएगा जैसे जैसे आपकी स्किन खींचने लगे तो आपको इसको निकाल देना है। और सच में आप ये वाला फेस पैक जब यूज करोगे ना तो आपको खुद पता चल जाएगा, क्योंकि जो orange peel होता है ना वो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने देता। और यहाँ पे मेरा जो कलर था वो पहले से ज़्यादा मुझे मतलब अच्छा दिख रहा था। और यहाँ पे मैंने आप ही के सामने निकाला है, कुछ नहीं किया है। और आपको ये पैक निकालने के बाद मॉइस्चराइज़र लगाना बिल्कुल भी मत स्किप कीजिएगा, क्योंकि विंटर है तो ये बहुत ज़रूरी है। और गाइस I hope आपको मेरा ये फेस पैक पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। और ये वाला फेस पैक आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है, मिलेगा। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।